तिलंगाना से मैन परपचो आने का एरा कि जो नई संसत बन रही है यहां दिल्ली में इसमें हमारे जो डॉक्टर भीम रामवेटकर जी हैं इनका मैन फ्रेंट पे फुटू होना चाहिए और इनी के नाम से वो संसत बनाई जाए अज़ा बाबा साब के नाम पर संसत का नाम क्य होना चाहिए बाबा साथ कानून सबकुष तो बाबा यदाण उन्हों नहीं बनाया पूरा कानून से सब्सक्राइब सब के हैं और मेरी मोधी सरकास है हम सब की कि नई संसद में फोटू होनी चाहिए बड़ी तस्वीर लगनी चाहिए उनके नाम पर संसद होनी चाहिए बहुत सी पार्टियां लगा रही है तो दिक्कत कहा रही है अब जैसे ही वहां गुजरात में पहुंचे तो बोले बाबा साथ का नाम नहीं होना चाहिए नोट पे लच्छमी जी की पोटू होनी चाहिए जात के बनिए वह अपना धन्दा पानी वह वह सी साम में ले के जाएंगे जिससे काम है उन्हों ने उस इस्टेम बोला लेकिंगों नहीं कि नाम से बोर्ड लिन नहीं एंचंप से सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर दो नहीं है कि अब टो नहीं कर रहे हैं अब पता चला है इनों आप अपने अपने अप दिखाये हैं आप तो यह लॉम्डी की तरह रंग बदर रहे हैं दो दिन में इधार दो दिन अदर आगर इनको बोलो का भी गुझ्ञाथ गए थो भी एक किस्ने को नहिया बन जाएंगे अभी लगता है है ुपी पर भule भालग भाले कー हम नोग क्या है कि हम लोग भोले बाले लोग है बोले बाले इसलिए हैं कि हम लोगों जो हमारे बड़े बुजुग रहे हैं वो इतने पड़े नहीं थे अब हम लोग पड़ लिग गए हैं थोड़ा उनसे जादा पड़ लिग गए हैं उनसे जादा काम्याब होने लगे हैं तो उनको सरदाद होड़ा कि अब हमारी जो में रिकोस्ट है मोधी सरकार से रहे आगे पीछे संबसे की रिकोस्ट है कि जितने भी कॉलेजें जितने भी स्कूल है फिर वे सम्मेश समीदान पड़ाया जाए एक किताब समीदान की होनी बहुत जरूरी है उससे क्या है कि सिर्फ दलित के लिए नहीं है वो हर किसी के लिए लोग पढ़ेंगे तो कानून के बारे में समझेंगे जानेंगे लेड़ियों को भी इस चीज का फायदा होगा कि उनको अपनी तागत का पता चलेगा कि हम अगर कोई टच करता है तो कौन सा केस लगेगा कहा है कि जो स्कूल की उसमें सबसे पहला जो प्रिष्ट होता था भारत का संभीदान ऐसे लिखा आता है मैं पहले आता था अब कहां दिख रहा है आपको पहले तो डॉक्टर भीम राम मिटकर जी कि सब चारों सारी बातें आती थी पहले कि आप पढ़ाई में आपकी टोटल खतम करते जारें जड़ से अब तो मैंने सुना उनका नया सम्मीदान भी बन गया है उन्होंने एक नया सम्मीदान भी चपो आया अपना वह साब से चला रहे हैं उसको तो वह नहीं होना चाहिए ना देखो यह कैसे चला आया आप लोग सो रहे थे तभी चला आया बिल्कुल यह हम लोग पहले बता चुका हूं हम लोग मासूम थे और हम लोग मासूम है और थे हम लोग क्या जादा इसमें पढ़ते नहीं हम अगर सामने वाले तो नहीं कोशिश कर रहे हैं अब देखो मासूम है हमारे जो बड़े बुज़ट थे दो आखे कान है नाखे समझ आ रही ना चीजें कल को मोधी जी गरीबों के साथ खाना खा रहे थे सब कुछ था तो हम लोगों को लगा के चलो यह भी हमारे ही है अब उन्होंने देखिए यूपी में एक यहोगी का मंदर बन गया है वह भी लीगल है उसमें रोज आरती होती है मंदर में मंदर में रोज आरती होती है वह इली गले उसको कोई नहीं हटाएगा और अगर किसी गरीब आदमी का घर भी अगर रोड के थोड़ा टकर प्याग है तो बिल्डूर चलवा देते हैं तो बाबाजी की तो इदर साबर करका बन गया यह की जी का बन गया मोधी जी का रहे गया मुझे पर कितना विश्णू का चलता है क्या देख लेंगे इस बार कोई भी व्यक्ति हम लोग 85 परसेंट तो हैं कम से कम जागरत हो गया आप कोई बोट नहीं देगा बिल्कुल कोई बोट नहीं जा सकता है लेकिन अब आप लोगों को याद आया है कि बाबा साब के नाम पर लोगों को आप लोगों को याद आ रहा है क्या क्या मतलब कुछ एजंडली के नहीं तो हम लोग ब्यक्ति वावा सापके समारो कोई आया नहीं एक दो चार-पाच आदमी थे मैं यहीं था उस टेम जंतर मंतर पर कोई नहीं आया और के जिवालों को बोड दे दिए दे दिये क्यों अब इतने से कितने मासूम चाहिए पर लट भी नहीं में घलते हैं सताय भी जाते हैं आप लोग फ्री की तरह भागते हैं तो सब को ही मिल रहा है तो आपको लगता है दो किलो मिल जाते हैं जैसे उस में पर बाली बात ही नहीं फिरी मिले ना मिले जो जिसका है वो मिले जो गरीब आद्मी जो मिल जिनको चाहिए निकल जाएगा उसमें जिन्दी की तोड़ना नहीं है सिक्षा मिलेगी हम अपने आप कमाल हैं हमें किसी चीज की जरुवती ही नहीं पड़ेगी सिक्षा इसलिए मिलेगी कि भीमरा अम्मेट कर जी का समिदान परदा जाएं और जो स्कूल की जितीह भी प्राइबेट जπी जब्डakukan दिए जाएं हैं चली गही है can you ऑख जब इस्ट रहेगा नहीं सरकारी टो कहाँ से कोशव कोड़ा अब राण सब्सक्राइब को पता है आज कल सब जगह चाहते ति हो रहा है तुरंद कारवाई चाहिए थी बिल्डोजर चल रहा है विलकुल आपको पार्टी एसी चाहिए हैं लोगों को समझ आ रहा है कोई हिंदू नहीं है अब हम लोगों को समझ आ रहा है कोई हिंदू नहीं है आप समझ में तो टमोना कि किमक खत्म होने के बाद बचान रहता है वह दीस में मोदी को सब कुछ उनके पास है जनता से बड़ी कोई पावर जिस दिन हम लोग सब एक हो गए देखो मैं वही बात कह रहा हूं ना जब नहीं समझ है इतनी हम लोगों में जिस दिन एक हो गए हम सब बोलने लगके सब पुर्यत का कि आप लोग एक नहीं है बिलकुल मानते हैं हम लोग एक होते तो आज कल मैं कहता रहा हूं कल वाबा साब का इतना बड़ा प्रोग्राम था यहां दस आदमी नहीं थे और बूट डाल रहे थे के जिवाल को बेजिवाल को जिता दिया हम लोग रोड पर आएंगे खटे होंगे धरना देंगे जागेंगे देखिए इतना जन संक्या होने के बाद भी अगर हम लोग अपनी सब्सक्राइब नहीं नहीं थे थंडा नहीं उनको तो घंडा भी आता गिर्गिट की तरह रंग बदल दिये केजरिबाल साथ इतनी उम्मीद नहीं थी उनसे इस तरह एसे उन्होंने जब अभी जो गौतम जी ते जिन्हों लेकिन उन्होंने इस्तिफा लेकिन मेले पत्से इस्तिफा नहीं तो मंत्री पत्से पर मोधी जी तो एक दिन वह अगर जैसे मैं आपके अंडर में काम कर रहा हूं आप हमारा सपोर्ट नहीं कुछ चीज़ें ऐसी है कि उनको एकदम से नहीं छोड़ा जा सकता है कुछ चीज़ें जुड़ी हुई है कुछ चीज़ें निक हाला कि यह चीज तो साफ हो गई के के जिवाल दलितों के मसीहा नहीं है और ना ही वो दलितों को सपोर्ट करते हैं कि इसलिए साफ हो गई कि जब उन्होंने बोला कि ना तो गौतम जी के खिलाब को इस्टेटमेंट दी है कि उन्होंने सही किया कुछ तो बोलते एक दम से अब तक उनकी चुपी रही है और वहां जाके बोल दिया के होने तो उन्होंने बस उन्हों दिखाना था एक बात तो साप है लक्षमी जी की फोटो से आप लोग नहीं हम लोग बिल्कुल हम लोग देखो एससे तो हम लोग अगर हिंदू है तो आज कि जैसे कोई चौधरी है कोई दलित है कोई एरवार है हमारे इदर यूपी में जह हिंदू होता है तो एक लेवल होता ना एक लिए आपके में भी जो एससकी ओभी सी आपके में खुद जाती जाती का वो करते भेदवा मैं शादी नहीं करते उस जातियों में मैं ऐसा है कि हम अंदर से सुधरेंगे जबी तो सामने वालों को सुधार पाएंगे लेकर हम लो आप चार पाई पे बैट होगे हम नीचे बैटेंगे तो यह तो प्रकिन साधी नहीं करेंगे निस कैसे सोच रहे हैं कि सत्ता में परिवर्तन कर लेंगे परीवात देखो मैं सुनो एक तेम ता माया बतीजी की सरकार थी उपी में ठीक है सरकार आई थी मिजोर्टी होगी ज सामने वाले को जब तक कुछ नहीं होने का अब वही है कि हम सब को यह खोना पड़ेगा और बाबाबा साब करका इंतजार करता है बिल्कुल दलित के जितना बोला आदमी मैंने इंडिया में इतने अपने बोले हैं और मुझे नहीं कि लोग जो आधी वासी वह भी इतने ब अब वहां जाने वाले हैं गुजरात के बाद उत्राखन अब वहां जाके पता नहीं कौन सी देव भूमी के देवता बन के उख रहेंगे वो को मेरे को सपना आया नुमान जी का मिजे तो यासे करना है यह हूँ है मैं तो यहीं पाड़ पर खड़े होके बास अड़ दूं परिशानी तो नहीं होने जाए आप लोगों वहीतो हम लोगों नहीं क्या है कि हमारे मैं अपनी इधर यूपी की बात करता हूं जहां सी कि हमारे साड़ जो लोग है आप मानों इस लोग बैठे हैं और चार बोल देंगे मोधी मोधी तो पांच चाहिव बख्ष बाले भी ह यह परसेंट कोई वैक्ति नहीं समझता है वहां बोत की वैलू उनने समझ में आती कि प्रदानी का एल आड़ संहे तो दस जा लेने पहुत है लेकिन जो बड़ी लेविल की एलेक्शन वोता है उस नी को देना है यह किसी को भी देना है उनका मन बन गया तो वह एक गाहुं एक उसमें धल जाएगा अब तक रहे हैं जो जागरत हो रहे हैं वो दीरे सब्सक्राइब कानुन क्या होता है बड़े बूरे तो पड़े नहीं थे अब जो आज की डेट के बच्चे पड़े उए वो समझते हैं चीजों को आपको लगता है कि आपकी बात मान ली जाएगी मैं देखो शुरू बात तो एक एक चीज से की जाती एक आदमी भी आ जाए तो शुरू बात हो जाती कि फलानी यह का यह आदमी आया अब दीरे दीरे पड़ेंगे लोग समझेंगा अब यह तिलंग आना से आया सोचो अब हम मुर्खों के बात दिमाग में बात आई नहीं रही है बात में रोएंगे यहार हम ऐसा कर लेते तो अच्छा था यहां लाकों रुपे का काम पहले पहले अपने समाज को जागरित करना चाला वहीं करने जा रहा हूं मैं अभी तीन चार अपते से यही राम दिला में पढ़ रोने लग जाएगा तो उसकी तरफ ध्यान जाएगा इसको प्यास लगी तो भूप लगी तो लोग रहेंगे लड़ेंगे तो पुछ तो सुनवाई होगी रिक्वर्ष्ट करेंगे लेकिन ऐसे हाथ पर हाथ रखने रखके बैठे रहने से तो कुछी चीज का समाधान है न imperson ऐीरा जाएगे लेकिन खुोँ सीज में छ़ाएग।